Hello friends, welcome to Step IAS and we are going to start our news analysis today. तो आज फ़र्स्ट जनवरी 2018 है और 2018 की शुरुआत हो चुकी है। जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगा हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि ये साल बहुत इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए और हम सब के लिए जो भी इस एनालिसिस में जुड़े हुए हैं तो उनसे ये रिक्वेस्ट है कि जो करंट अफेयर्स के न्यूज़ है उसको फॉलो करते रहें और आज भी इस न्यूज़ को देखें क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कुछ। तो आज स्टार्ट करते हैं एनालिसिस को। First of all wish you very happy new year. यहाँ पे एक कोट लिखा हुआ है जो आपको शायद हेल्प करे चीज़ों को समझने में। No one can go back in time to change what has happened, so work on your present to make yourself a wonderful future. तो एक्चुअली में हमारे पास के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन होता नहीं है। हम बैकग्राउंड में जाकर के ट्वेल्थ का रिजल्ट ठीक नहीं कर सकते, हम बैकग्राउंड में जाकर के ग्रेजुएशन में और अच्छे परसेंटेज नहीं लेके आ सकते, लेकिन we have an opportunity that we can crack UPSC examination. But उसके लिए हमें अपने पास से सीखने की आवश्यकता है और अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए प्रेजेंट में मेहनत करने की आवश्यकता है। तो आप लोग इस नए ईयर की शुरुआत बहुत अच्छे से करें और जो भी आपको रेजोल्यूशन बनाना है उसको बनाएं, चाहे वो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का हो या फिर रोज़ नोट्स प्रिपेयर करने का हो। तो wish you a very happy new year. और आज हम लोग स्टार्ट करते हैं एनालिसिस को। सबसे पहला न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, mission to touch sun on NASA's 2018 list. तो 2018 में नासा का भी एक स्पेशल प्रोग्राम लॉन्च होने के लिए जा रहा है, that is NASA's Parker Solar Probe. It's scheduled for launch 2018। तो 2018 में इसको लॉन्च किया जाएगा पार्कर सोलर प्रोब को, एंड uh, ये वीनस की ग्रेविटी में होगा और इसका उद्देश्य होगा जो सोलर विंड आती हैं वहाँ से कोरोना से निकलने वाले जो सोलर विंड होते हैं जिसमें कि काफ़ी एनर्जेटिक पार्टिकल्स होते हैं, तो वो किस तरीके का होता है, क्या होता है, कितना हार्म कर सकता है, या इन चीज़ों को जानने के लिए नासा ने ये मिशन लॉन्च करने का सोचा है। तो Parker Probe will perform its scientific investigation in hazardous region of intense heat and solar radiation. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो पार्कर सोलर प्रॉब है वो आ, किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा, तो नासा होगा इसका सही आंसर। और इसको सन के आउटर एटमॉस्फेयर में रखा जाएगा ताकि वहाँ से जो सोलर विंड्स हैं उसका उसके बारे में जाना जा सके। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ है two new ginger species found in a north east. तो जिंजर की दो नई स्पेसीज पाए गए हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन में। तो ये कहाँ कहाँ पर है? एक तो उखरुल मणिपुर और दूसरा युंगसेंग नागालैंड। दोनों ही जो जगह है वो म्यांमार को बॉर्डर करते हैं, याद रखिएगा। आपको अगर मैप याद है तो म्यांमार का और इंडिया का बॉर्डर कहाँ कहाँ पे टच होता है। तो मणिपुर और नागालैंड में ये दोनों स्पेसीज जो जिंजर की हैं वो देखी गई हैं, पाई गई हैं। And the species discovered यूएनसांग डिस्ट्रिक्ट में नागालैंड में इसको देखा गया एपिफाइटिक प्लांट्स और जो टॉल ट्रीज होते हैं वहाँ पर ये ग्रो करते हैं। And both the plants are from the family of ginger Bereaceae and to which the commonly found ginger. तो अगर क्वेश्चन बनेगा भी यूपीएससी में तो इस तरीके से होगा कि ये जो दो जिंजर स्पीसीज हैं ये किस रीजन में पाई गई हैं। तो याद रखिए कि नॉर्थ ईस्ट रीजन में पाई गई हैं, मणिपुर और नागालैंड में, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ है new night frog species found. Once again कई सारी स्पीसीज पाई जा रही हैं, तो एक ये नाइट फ्रॉग स्पीसीज भी पाई गई हैं वेस्टर्न घाट में। याद रखिएगा वेस्टर्न घाट में दो night sorry new night frog species पाए गए हैं, that is called known as the Nitrabrachterus mewasinghi. बहुत डिफिकल्ट नाम है, देख लीजिएगा एक बार, अगर आपको थोड़ा सा भी आपने देखा होगा तो वहाँ पे आप टिक कर पाएंगे। हालांकि ऐसे नाम साइंटिफिक नेम नहीं दिए जाते हैं, नाइट फ्रॉग के ही नाम से आएगा, तो आपको याद रखना है कि वेस्टर्न घाट में इसको ढूंढा गया है। And frog in the genus is commonly known as the night frog, तो नाइट फ्रॉग के नाम से जाने जाते हैं और वेस्टर्न घाट के माउंटेन रेंज में मिले हैं, ठीक है। And it is also belongs to a genus endemic to Western Ghat. तो ये जिस जीन से आते हैं वो एंडेमिक है वेस्टर्न घाट में, ये भी ध्यान में रखना है। और कहाँ पे ये पाए गए हैं, तो Kozhikode Malabar wild life sanctuary है, वहाँ पे इनको देखा गया है। कहाँ पे ये सेंचुरी कहाँ पर है? केरला में है, that is Kozhikode Malabar wildlife sanctuary. Next news है Arunachal declared open defecation free state. तो हालांकि ओपन डेफिकेशन फ्री स्टेट का टैग कई सारे राज्यों को मिला है, तो अगर नॉर्थ ईस्ट रीजन की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश दूसरा ऐसा राज्य बन गया है जिसको कि ओपन डेफिकेशन फ्री का स्टेटस मिला है। इसके पहले नॉर्थ ईस्ट में सिक्किम को मिला हुआ था ओपन डेफिकेशन फ्री राज्य होने का दर्जा। तो three remaining district Upper Subansiri, Siang और चांगलांग, तो ये जो रीजन है ये कहाँ पे पाए जाते हैं? अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। एंड इन डिस्ट्रिक्ट को डिक्लेयर किया गया है ओपन डेफिकेशन फ्री। तो इम्पॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे। क्वेश्चन वगैरह में आप इसका इसके आंसर वगैरह में भी लिख सकते हैं। जब स्वच्छ भारत अभियान पे कोई क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे आप इसको लिख सकते हो। और आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी गवर्नमेंट है उनका टारगेट भी है कि 2019 तक अचीव करना हर देश के हर राज्य को ओपन डेफिकेशन फ्री बनाना, तो इसमें अरुणाचल प्रदेश भी शामिल हो चुका है। नेक्स्ट न्यूज़ है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का है प्रोजेक्ट स्वर्ण। प्रोजेक्ट स्वर्ण किससे जुड़ा हुआ था, क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने लॉन्च किया था। And 14 Rajdhanis and 15 Shatabdi train were identified to significantly improve passenger experience. तो इस प्रोजेक्ट में याद रखिएगा जो प्रोजेक्ट स्वर्ण है इसमें राजधानी और शताब्दी जो ट्रेन है उसमें पैसेंजर के लिए और इम्प्रूव, आपको ये बात याद रखनी है कि जो ये ट्रेन होती हैं राजधानी या शताब्दी वगैरह, ये अपने सर्विस के लिए बहुत जानी जाती हैं, चाहे वो टाइम पे डेस्टिनेशन में पहुंचाने की बात हो या फिर जो वहाँ पे आपको सर्विस दी जाती है, ट्रेन में सर्विस दी जाती है, खाने पीने की सुविधा। तो इसमें सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव इसका ये है कि जो स्टाफ बिहेवियर है उसको आइडेंटिफाई करना, उसको इम्प्रूव करना कि लोगों के साथ जो स्टाफ का बिहेवियर होगा वो बेस्ट होगा, वो इस प्रोजेक्ट का पूरा उद्देश्य था। तो प्रोजेक्ट स्वर्ण जो है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का है और स्पेशली राजधानी और शताब्दी के लिए इसको लाया गया। और news is national nutrition mission, पहले भी हमने इसको डिस्कस किया हुआ है। और ये एन एन एम आपको पता है कि क्यों लाया गया है। न्यूट्रिशन बेस्ड जो भी स्कीम्स चलाई जाती हैं इंडिया में उसको चेक करने के लिए, that is it is implemented और नॉट, इसके लिए इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो to deal with the problem of malnutrition on a war footing, the government of India has approved setting up the national nutrition mission. तो इंडिया में जो माल न्यूट्रिशन वगैरह की प्रॉब्लम है उसको ख़त्म करने के लिए, उसको इरेडिकेट करने के लिए इसको लाया। There are various programs like Anganwadi service, Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, adolescent girl of women child development ministry या फिर जननी सुरक्षा योजना। तो ऐसे जो योजनाएँ हैं भारत में उसको उसके इम्प्लीमेंटेशन को चेक करने के लिए भी ये काम करेगी। And the goal of N N M are to achieve improvement in nutritional status of children. तो खास करके जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे होते हैं, ज़ीरो टू सिक्स ईयर्स के जो चिल्ड्रंस हैं, उनमें न्यूट्रिशन स्टेटस का इम्प्रूवमेंट हुआ है या नहीं, या फिर प्रेग्नेंट वुमेन जो हैं या लैक्टेटिंग मदर्स जो हैं उनमें न्यूट्रिशन हैं या नहीं, या लोगों वहाँ तक पहुँच रही हैं कि न्यूट्रिशन जो कि आंगनवाड़ी या आशा के थ्रू लोगों को तो को दिया जाता है। तो उसके लिए एक टारगेट फिक्स किया गया है 2007। Objective is to enhance nutrition in the children, lactating women and pregnant women also. तो इंपॉर्टेंट है नेशनल न्यूट्रिशन मिशन, याद रखिएगा, पहले भी डिस्कशन किया है हम लोगों ने, तो क्वेश्चंस बनने की संभावना है यहाँ से। So the next news is Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana और इसको थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2016 को प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था। ये बेसिकली एक मेटर्निटी बेनिफिट प्रोग्राम है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्कीम, याद रखिएगा। इसको पूरे भारत में चलाया गया था for the pregnant women and lactating mothers के लिए। The programme has since been named as Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana. Uh, इसका नाम ही है मातृवंदना योजना, यानी कि जो माएँ हैं या फिर जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको हेल्प किया जा सके। तो इसमें सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक का फाइनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया गया है। तो इसमें एलिजिबल बेनिफिशरीज को सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तक का इंसेंटिव भी दिया गया है इस प्रोग्राम में। क्वेश्चंस में बन जाता है ऐसे प्रीलिम्स में कि स्टेटमेंट लिखा हुआ होता है कि इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस था या नहीं, तो इस स्कीम में था। And the scheme implementation guidelines, the software for roll out of the scheme of Pradhan Mantri Yojana, common application software. तो याद रखिएगा एक सॉफ्टवेयर इसके लिए लॉन्च किया गया था, उसका नाम था Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana common application software, जिसके थ्रू लोगों तक जुड़ा जा सके और इस स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन किस तरीके से हो रहा है उसको जाना जा सके। नेक्स्ट न्यूज़ है इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम। तो ये भी ministry of women and child development ministry का है, जिसमें कि जो चाइल्ड है चिल्ड्रंस हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए चीज़ों को लाया गया था। And the scheme has been brought under the umbrella ICDS as its sub scheme with nomenclature of the Child Protection Services. तो इसमें क्या किन किन बातों का ध्यान रखा गया था? सबसे पहले तो maintenance grant for children of rupees two thousand, तो इसमें दो हज़ार रुपये तक का असिस्टेंस दिया गया था बच्चों को, and increase by eight percent annually in home. तो इसको इंक्रीज करने की बात कही गई थी। तो इम्पॉर्टेंट है, चिल्ड्रंस के लिए आया था ये, याद रखेंगे इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम। इसमें और भी कई सारे स्कीम से इसको ऐड किया गया था। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने कल डिस्कस किया था, उसका आंसर देख लीजिए। आरोग्य 2017 से जुड़ा हुआ था। इसमें दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। कुछ लोग कंफ्यूज हुए क्योंकि यहाँ पे मिनिस्ट्री का नाम दिया हुआ है, तो मिनिस्ट्री बिल्कुल सही है। एक तो आयुष मिनिस्ट्री थी और इसको इसने कोलैबोरेशन किया था ministry of commerce and industry के साथ, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल सही है, दोनों ही मिनिस्ट्री इसमें इन्वॉल्व हैं। और दूसरा स्टेटमेंट था it will enhance the export potential of AYUSH and business opportunities, तो ये भी बिल्कुल सही है और इसका आंसर होगा answer is C, both the statement are correct. So thank you, thank you very much for being with me here and once again wish you a very happy new year. आप लोग एंजॉय करें, एंजॉयमेंट के साथ साथ पढ़ाई भी ज़रूरी है, तो आज थोड़ा सा पढ़ाई तो ज़रूर करें। Thank you.